Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. तो दोस्तों शुरू से शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे यूपी पीसीएस 2023 का परिणाम जारी कर दिया गया है। तो जितने भी चयनित हैं सभी को बहुत सारी बधाइयाँ और शुभकामनाएँ। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि महिला शक्ति को नमन। टॉप टेन में कई सारी महिलाएँ हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टॉपर हैं सिद्धार्थ गुप्ता। मैं टॉप टेन के बारे में बात कर लेता हूँ। दूसरे स्थान पर हैं प्रेम कुमार पांडे, स्वस्तिक श्रीवास्तव तीसरे स्थान पर हैं, शिव प्रताप ये चौथे स्थान पर हैं, मनोज कुमार भारती पाँचवें स्थान पर हैं, पवन पटेल ये छठे स्थान पर हैं और सुभी गुप्ता ये सातवें स्थान पर हैं, निधि शुक्ला आठवें स्थान पर, हेमंत नौवें स्थान पर, दसवें स्थान पर हैं माधव उपाध्याय। तो ये लिस्ट जो है इसमें जो लोग चुने गए हैं वो बनेंगे डिप्टी कलेक्टर, ठीक है, यानी कि एसडीएम। तो एसडीएम में चुने गए हैं जो लोग, सभी को बहुत सारी बधाई और शुभकामनाएँ। इसके बाद फ्रेंड्स जो नीचे नाम दिया गया है आप देख सकते हैं, काफ़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है। कुल मिला के देखा जाए तो बयालीस लोग चुने गए हैं एसडीएम के लिए, ठीक है। इसके बाद सुपरिंटेंडेंट जेल के लिए यहाँ पर कुल तीन लोग चुने गए हैं और काफ़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है। तो जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि मिला जुला के कितने लोगों के सापेक्ष ये रिजल्ट जारी हुआ है, तो शुरू में बताया गया था आप लोगों को कि ये जो इंटरव्यू हुआ था, इंटरव्यू के हेतु सफल घोषित अभ्यर्थियों का साक्षात्कार माननीय आयोग द्वारा दिनांक 8 जनवरी से 12 जनवरी तक संपन्न किया गया, जिसमें तीन अभ्यर्थी जो थे वो अनुपस्थित थे। तो प्रश्नगत परीक्षा में सम्मिलित कुल 19 प्रकार के पदों सेवाओं के लिए कुल दो सौ तिरपन रिक्तियों के सापेक्ष, यानी कुल पोस्ट यहाँ पर 253 है, जिसमें 251 अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया। यानी कि कुल मिला के जो ये लिस्ट है उसमें दो सौ इक्यावन नाम है। प्राविधिक सहायक भूतत्व पद की अन्य पिछड़ा वर्ग हेतु आरक्षित एक रिक्ति तथा अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित एक रिक्ति, अर्थात कुल दो रिक्तियां संगत श्रेणी में उपयुक्त अभ्यर्थी उपलब्ध न होने के कारण अनभरी रह गई हैं और इन्हें जो है अब यूपी पीसीएस 2024 में कैरी फॉरवर्ड किया जाएगा, ठीक है। तो आठ माह नौ दिन की समयावधि में ये जो पूरी चयन प्रक्रिया है इसको पूरी किया गया है, तो बहुत ही शानदार। तो तालियां हो जाएं जो चयनित हुए हैं और उनके लिए भी जो लोग पूरे होशो हवास में, पूरे जोशो खरोश के साथ अपनी तैयारी में लगे हुए हैं और निश्चित रूप से वो सफल होंगे। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और अब बात करेंगे हम लोग एक और भी इम्पॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में। मुख्य सेविका के लिए जो 18 तारीख को सुनवाई हुई थी उसका कोर्ट आर्डर आपके सामने है। फिलहाल फ्रेंड्स यहाँ पर जो कोर्ट नंबर 35 है उसमें ऑनेबल जस्टिस प्रकाश पडिया जी की बेंच में इसकी सुनवाई सुनवाई due to paucity of time, समय की कमी के कारण case could not be taken up today. तो ये जो केस था ये समय की कमी के कारण इस पर सुनवाई नहीं हो सकी, इसको तेरह फरवरी 2024 को लिस्ट किया गया है। तो ये ऑर्डर डेट है 18 जनवरी का, ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों आप लोगों को पता होना चाहिए कि वर्तमान समय में यहाँ पर Anita Singh and 75 others की ओर से एक याचिका मुख्य सेविका के लिए डाली गई है, इसमें रिस्पोंडेंट बनाया गया है Union of India and three others को। और यहाँ पर काउंसिल फॉर रिस्पोंडेंट हैं A S G I C S C Purnendu Kumar Singh और सिद्धार्थ सिंघल को जो है काउंसिल फॉर रिस्पोंडेंट बनाया गया है। तो फिलहाल फ्रेंड्स इसकी जो अगली तारीख है वो तेरह फरवरी 2024 है। मामला आप लोगों को ऑलरेडी पता है, इस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे तो जो और भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसमें एक है कि EMRS के लिए, टीजीटी के लिए, पीजीटी के लिए और नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए सारे जो रिजल्ट हैं जारी हो चुके हैं। रिजल्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, वहां पर क्लिक करके जिस भी विषय का रिजल्ट आप डाउनलोड करना चाहते हैं उसको आप पीडीएफ के रूप में डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमारे कई सारे मित्र जो कि चयनित हुए हैं उन लोगों ने ये पूछा है कि सर सेलेक्ट तो हो गए हैं EMRS में, अब आगे क्या करना है। तो आगे दोस्तों अब आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है। क्या करना है, बस ये करना होगा कि जो डॉक्यूमेंट आपके हैं उसको अब आप बिल्कुल रेडी कर लीजिए। नियमित रूप से जो ऑफिशियल वेबसाइट है और हमारा जो यूट्यूब चैनल है इस पर आप विजिट करते रहिए। साथ ही साथ जो आपके डॉक्यूमेंट हैं उनको रेडी रख के इंतज़ार करिए कि आपको डीवी के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कब बुलाया जाता है। एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आवेदन करते समय जो जो तथ्य, जो जो सर्टिफिकेट में चीज़ें आपने शो करी हैं, सारी चीज़ें ओरिजिनल रूप में आपके पास होनी चाहिए। साथ ही साथ कैटेगरी से संबंधित S C, S T, O B C, W S, P W B D, E S M वाला जो भी सर्टिफिकेट वगैरह है सब कुछ रेडी रखिए, यानी कि सारे डॉक्यूमेंट हर एस्पेक्ट में आपके कंप्लीट होने चाहिए। तो आप अपना जो डॉक्यूमेंट है वो पूरी तरह से तैयार करके रखें। और जो अभ्यर्थी यहाँ पर शॉर्ट लिस्ट हुए हैं तो जिनके नाम दिए गए हैं, अब हर सब्जेक्ट के सापेक्ष जो रोल नंबर हैं ये प्रोविजनली सेलेक्टेड अभ्यर्थी हैं। अब डीवी के बाद इन लोगों को फाइनल यानी कि नियुक्ति प्रदान की जाएगी। तो दोस्तों अब डीवी कब होगा इसके बारे में यहाँ पर आप लोगों को ये कहा जा रहा है कि the above shortlisted candidate shall be notified shortly about the date, time and venue for document verification. तो अब आपका क्या होगा कि जो लोग EMRS की परीक्षा को पास कर चुके हैं अब उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जिसके लिए अभी डेट घोषित नहीं है, डेट का इंतज़ार करें। लेकिन तब तक आप लोग एक काम जरूर कर लीजिए कि the candidate will be required to produce the original certificate in support of their eligibility reservation claims. तो जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं बिल्कुल रेडी रखिए, ठीक है।
और जो आपका डिग्री वगैरह होता है सब निकलवा लीजिए, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बिल्कुल भी रिस्क मत लीजिएगा। और ध्यान दीजिए कि जो सर्टिफिकेट आपने लगाए हैं वही सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है, ठीक है। फॉर्म भरते समय जो सर्टिफिकेट आपने लगाए थे वही सारा सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है। तो आगे क्या करना है, कुछ लोगों पूछ रहे थे, तो आगे बस आपको अपना डॉक्यूमेंट रेडी करना है और डेट और टाइम और वेन्यू का इंतज़ार करना है, जो कि आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर पता चल जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ बड़ी updates like as UPPCS result, साथ ही साथ मुख्य सेविका के बारे में जो आदेश आया है मैंने आप लोगों को बताया। इसके बाद EMRS में अब आगे क्या। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों से चलते चलते एक बात और करना चाहूँगा, आपके हौसले ये आपके लिए एक एनर्जी का काम करते हैं। अपने हौसलों को कभी भी मरने मत दीजिएगा। चलते चलते बस एक लाइन आप लोगों से कहना चाहूँगा कि अभी समय है, अभी नहीं कुछ भी बिगड़ा है, अभी समय है, अभी नहीं कुछ भी बिगड़ा है। देखो अभी सुयोग तुम्हारे पास खड़ा है, करना है जो काम उसी में चित्त लगा दो, अपने पर विश्वास रखो और संदेह भगा दो। जय हिंद।